बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जन्दन खातों में सीधे 31,000 करोड रुपिया जमा करवाए गए हैं इस दौरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड रुपिये जमा हुए हैं इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान तेज गति से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिये खर्च कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आश्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोणा से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभग दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियों आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोष्णा करने जा रहा हूँ साथियों हमारे यहां वर्षा रूत्व के दोरान और उसके बाद मुख्य तोर पर क्रिशिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर निमा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंद्रा अगस आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास में आएगी गनेश चतुर्थी आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बियू है नवरात्री है दुर्गा पूजा है दशारा है दिपावली है छटी महिया की पूजा है तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार अब दिवाली और छट पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महिया कराया जाएगा और साथ ही प्रत्यक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है